कोई हेल्प नहीं कर रहा, बस देख रहा है, अपने काम से काम रखो। किसी की लड़ाई हो रही है, रुक के देखेंगे, यार यही है बस मेरी दुनिया, वो खत्म है, फिर वो आप कुएं के मेंढक हो। तो अगर आपको लाइफ में अमीर होना है, अगर आपको लाइफ में सक्सेसफुल आदमी बनना है, तो एक अमीर आदमी ना गरीब आदमी को अपने साथ बैठने नहीं देता, वो चाहता ही नहीं वो बैठे।
दोस्तों नमस्कार, मैं doctor Amit Maheshwari legends of nation के इस कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आप जानते हैं कि हर बार एक नए गेस्ट के साथ उनके एक्सपीरियंस को हम जानते हैं और एक्सपीरियंस जानने के बाद अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करते हैं। तो आज मेरे साथ हैं special guest youth icon Pushkar Raj Thakur ji. Pushkar sir,
आपने यूथ आइकन शायद ज़्यादा बोल दिया, मैं तो एक आम आदमी हूँ यार।
नहीं मैं तो आपका जो स्टाइल देखता हूँ, जो वे ऑफ प्रेजेंटेशन देखता हूँ, मुझे लगता है यूथ आइकन है यार आप। मतलब everybody would like to have glasses like you, beard like you, लोग पसंद करते हैं आपको यार।
अच्छी बात है सर, आ, हमें भी काफ़ी अच्छा लगता है लोगों के साथ एक कनेक्शन बनाना, और जितना मुझे आता है या जो मैंने सीखा है लोगों से शेयर करना, शायद इसीलिए लोग पसंद करते हैं।
ग्रेट। पुष्कर जी, वैसे तो ये बात आपने बहुत सारे चैनल्स पे बोली होगी, पर फिर भी बात वहीं से शुरू करते हैं, क्योंकि बहुत सारे युवा साथी ना, उनके मन में एक सपना होता है।
हाँ। हम्म।
मैं एक अच्छी सी बुक पढ़ रहा था, उसमें एक बात लिखी थी कि जब एक युवा 20-22 साल की एज से आगे बढ़ना शुरू होता है, उसकी आंखों में चमक होती है, तेज रोशनी होती है, उसके मन में कुछ कर गुजरने की चाहत होती है।
हम्म। हम्म।
जैसे जैसे वो उम्र के पड़ाव पर आगे बढ़ता है तो उसको समझ में आता है कि ये चीज़ मेरे लिए नहीं है, ये मैं नहीं कर सकता, ये असंभव है, ये प्राप्त करना बड़ा मुश्किल है।
हम्म। हम्म।
और 40-45 की एज पे आने के बाद ना वो हार जाना शुरू करता है कि ये चीज़ें मेरे लिए नहीं है, मैं इनको डिजर्व नहीं करता।
हम्म।
लेकिन जब यूथ आइकन की बात मैंने क्यों कही, क्योंकि जब आपको कोई देखता है ना तो कहता है यस, ये वो बंदा है जिसने लाइफ में वो सब कुछ किया जो करना चाहिए, इसने हर वो चीज़ हासिल की है जो हासिल एक व्यक्ति के मन में करने की इच्छा होती है।
हम्म।
तो आपकी लाइफ की जर्नी के बारे में थोड़ा सा बताएं ताकि जो युवा साथी अपने मन में वो विजन लेकर जा रहे हैं वो विजन और मजबूत हो जाए कि yes, if Pushkar can do, I can do.
So uh, मेरी अभी तक की जर्नी जो है, because success is a journey, it is not a destination, तो डेफिनेटली कि लाइफ में काफ़ी कुछ बदलाव आए हैं, लाइफ बेहतर हुई है पहले से, और मुझे ऐसा लगता है आने वाले सालों में और लोगों की लाइफ हमारे थ्रू बेहतर होगी, ये हमारा प्रयास है। सो, यही कंटिन्यू है और यही छोटी सी एक जर्नी है।
एक युवा को कौन से ऐसे पांच स्टेप आप बताएंगे कि भाई लाइफ में ना ये पांच मेरी लाइफ के ऐसे गुण रहस्य हैं जिनको मैंने फॉलो किया और मैंने सफलता हासिल की? कौन सी ऐसी पांच बातें हैं जो हर उस व्यक्ति को गाइड करना चाहेंगे आप जो आगे बढ़ना चाहता है?
सो, मुझे सबसे इम्पोर्टेंट तो ये लगता है कि योर एनवायरनमेंट, आप जिन लोगों के साथ हो ना उनकी सोच, मैं ऐसा बोलता हूँ humans learn from osmosis. So osmosis क्या होता है कि एक हायर कॉन्सेंट्रेशन की चीज़ लोअर कॉन्सेंट्रेशन में जाती है।
हम्म,
तो अगर आप ऐसे लोगों के बीच में रहोगे जो स्मोक करते हैं, ड्रिंक करते हैं, जुआ खेलते हैं, तो आपको कहीं ना कहीं वो इन्फ्लुएंस करेंगे उनके ऐसा बनने में, और उनकी वो क्वालिटीज़ आपके अंदर आएंगी।
हम्म, बिल्कुल।
अगर आप ऐसे लोगों के साथ रहोगे जो समाज में सेवा करते हैं, लोगों के लिए चैरिटी करते हैं, एनजीओ के लिए काम करते हैं, तो आपके अंदर से वो फीलिंग आएगी, वो आपको इन्फ्लुएंस करेंगे और आपके अंदर वो क्वालिटीज़ आएंगी।
हम्म,
अगर आप फिट लोगों के बीच में रहोगे, आप आपको पसंद आने लग जाएगा बॉइल्ड फूड <laughs> आप आप वही खा रहे होगे, आपको पता भी लगेगा।
हम्म, वही हमारी फैमिली में यही हुआ।
पहले मैंने ट्रांसफॉर्मेशन किया तो मैंने ट्रांसफॉर्मेशन किया तो मतलब डिफरेंस लगने लगा मुझ में और वाइफ में।
हाँ।
पहले मतलब बराबर लगते थे तो ऐसा लगने लगा कि वो मुझसे आठ दस साल बड़ी है।
हाँ, 100% ठीक है।
तो उन्होंने डिसाइड किया नहीं मुझे भी करना है। धीरे धीरे अब क्या हो रहा है, फैमिली में दो लोगों का तो बन रहा है डाइट फूड और बाकी बच्चों का, मम्मी का, उनका सब बन रहा है नॉर्मल फूड जैसे बनता है जो खाते हैं जनरल।
जो खाते हो, ठीक है।
अब कई बार क्या होता है, डाइट फूड अगर बन रहा है तो पहले वही तैयार होगा, उसके बाद दूसरा खाना बनेगा।
राइट, राइट।
तो वो कहते चलो जब तक यही दे दो।
ये दे दो।
तो ये खाना शुरू किया, धीरे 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 करके बच्चों को भी लगा अरे मम्मी भी ट्रांसफॉर्म हो गई। अब मम्मी और डैडी ऐसे लगते हैं कि या तो हमारे कॉलेज में ये जूनियर हैं, तो बच्चों ने सोचा हम भी ट्रांसफॉर्मेशन करें।
<laughs>
बेटी ने फर्स्ट ट्राई किया, फिर दूसरी बेटी ने ट्राई किया। यूल गॉट सरप्राइज, मेरी एक बेटी ग्रेजुएशन कंप्लीट करके एलएलबी सेकेंड ईयर में है, एक बेटी बीटेक में है और बेटा अभी ट्वेल्थ में है, नेक्स्ट ईयर वो फर्स्ट ईयर में आ जाएगा।
क्या बात है। और ये शायद काफ़ी लोगों को, मुझे नहीं पता पता होगी नहीं पता होगी, बट आपको देख के नहीं पता लगती होगी।
<laughs> पहले पता लगती थी, पुराने वीडियोस में हम जाएंगे 2016 में, 15 में, तो यू विल से कि यार कई बार तो ऐसे कमेंट्स भी हैं कि क्या आपने चैनल बेच दिया, मतलब स्टार्टिंग उस, उस दौर के ड्यूरेशन में क्या आपने चैनल बेच दिया, ये कौन है।
हाँ, हो सकता है, हो सकता है। <laughs> अच्छा, मतलब बिल्कुल इतना ट्रांसफॉर्मेशन, हाँ, बंदा चेंज हो गया।
अभी एक रिसेंट आपको इंसिडेंट बताता हूँ। हमारे जैसे बनी है तो कम्युनिटी होती है, तो कम्युनिटी में मेंबर्स होते हैं सभी किसी ऑर्गेनाइजेशन में, तो मैं भी एक ऑर्गेनाइजेशन मेंबर था, तो 2012 से मेंबर हूँ, तो 2016 तक एज इट इज़ मोटा, 17 तक भी वो मोटा वैसे ही रहा सेम।
हाँ।
2018 में कुछ एक नए मेंबर और उसमें आए, फिर उसके बाद 19-20 में वो लॉकडाउन आ गया। जब मैं उसके बाद उनसे दोबारा मिला ना, उन्होंने कहा अरे आप अपने पापा को क्यों नहीं भेजते? अरे मैंने कहा भाई वो दूसरे बोले अरे सर भाई साहब क्या करें, माहेश्वरी जी यही हैं।
<laughs>
अरे ये माहेश्वरी जी हैं, आपने युवाओं को भी ले रखा है बड़ों की संस्थाओं में। तो कहने लगे इनकी पुरानी फोटो उठा के देखो,
नहीं नहीं, ये तो आप तो सर एक इंस्पिरेशन है बहुत सारे लोगों के लिए, बिकॉज लोग ना फिटनेस को बहुत इग्नोर करते हैं। तो मेरे पिताजी ने मेरे को बचपन से सिखाया, उन्होंने खुद फॉलो नहीं किया ऑल्दो, बट उन्होंने मुझे सिखाया कि पहला सुख होता है निरोगी काया और दूसरा सुख होता है पासो माया।
निरोगी काया। अच्छा पता क्या समझ में कब आता है पहला सुख निरोगी काया? जब झटका लग जाता है।
मैं तो कहता हूँ सर, लोगों की ज़िंदगी बर्बाद होते हुए देखी है मैंने, क्योंकि लोग ना प्रिपेयर्ड नहीं होते, लोग वैसी ज़िंदगी जी रहे होते हैं और फिर पता लगता है कि एक बड़ी बीमारी है।
<laughs> हाँ,
और
कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ता है उनको।
सर मतलब आज की डेट में जैसे हम तो खैर बात करते हैं इंश्योरेंस की और बहुत सारी चीज़ों की, क्योंकि वो ज़रूरी है, बट आप देखो ना, that is a cure, what is the prevention? तो prevention is better than cure.
बिल्कुल, Thank you.
यार आपको आज एक, एकदम से बीमारी हो गया, आपको पता लगा हार्ट अटैक आया है, आप तो घर बेच के पैसे लाने पड़ेंगे, ठीक है, आप एकदम से फाइनेंशियल ट्रबल में आ जाओगे और कभी रिकवर नहीं कर पाओगे, ठीक है।
ठीक बात।
अगर एक आम आदमी की बात करें, अगर ऐसा कुछ होता हो जाता है घर में, तो ऐसी ट्रेजेडीज लोग हो जाती है, पता लगता है जी वाइफ को ये हो गया, किसी को कैंसर हो गया, किसी को ये हो गया।
हम्म, हम्म, हम्म।
यार पहले तुम चालीस साल क्या कर रहे थे,
बिल्कुल।
तब तब तो सोचा ही नहीं ना, तब तो पूड़ियां मजे आ रहे थे।
अब उन लोगों के लिए तो यही लाइन है, उन लोगों के लिए यही लाइन है, जब जागो जब ही सवेरा। अब अगर होश कर लिया तो भी बहुत बेहतर है।
हंड्रेड परसेंट।
हाँ।
तो एक जापानीज प्रोवर्ब है कि to plant a tree the best time was twenty years back.
and second best time is now. So इसीलिए मतलब अगर आपको अपनी हेल्थ पे ध्यान देना तो, और आज आप चालीस साल के हो या पचास साल के हो, तो वो बीस बीस से तीस साल पहले बेस्ट टाइम था, बट सेकंड बेस्ट टाइम आज ही है।
बिल्कुल। तो आज से शुरू करो। <laughs>
And that is true for everything ना।
जी।
सो आपको कुछ भी लाइफ में करना है, इट इज
पांच पांच बातें बतानी है आपको, क्योंकि लोग ये सोच रहे हैं पेन लेके बैठे होंगे बहुत सारे लोग, डायरी पेन लेकर।
हाँ हाँ, तो पेन लेके मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि आपका एनवायरनमेंट होता क्या है कि हमें अपने एनवायरनमेंट से ना थॉट्स आते हैं।
जी।
अब मैं आपके साथ बैठूंगा ना, मुझे फिटनेस के थॉट्स आएंगे, क्योंकि आप बात ही वो करोगे और मैं भी बात वो करूंगा, तो हमारी एक इंटरेक्शन, कॉमन इंटरेक्शन हो जाएगी और आप अपने बिजनेस से रिलेटेड बातें करेंगे तो मुझे कुछ आइडियाज मिलेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
बट अगर मैं यहाँ से किसी और इंसान के पास चला जाता हूँ जो मान लीजिए डीजे है, तो वो अपने हिसाब से अपनी चीजों की बात करेगा। मैं एक बंदे की बात नहीं कर रहा, मैं एक सर्कल की बात कर रहा हूँ।
हम्म।
आप जैसे सर्कल के अंदर हो, बस उन्हीं से आपको आइडियाज आने हैं।
वैसे ही प्रभाव आपके अंदर आता जाएगा।
हाँ, तो अगर आपको लाइफ में अमीर होना है, अगर आपको लाइफ में सक्सेसफुल आदमी बनना है, तो सर आप बुरा मानो या भला मानो, आपको जाना पड़ेगा सक्सेसफुल लोगों के बीच में, और वो आपको आने नहीं देंगे। सक्सेसफुल लोगों को हाँ, मतलब वो एक सबसे बड़ा हाँ प्रॉब्लम है कि जो मैं स्ट्रेट अप मुंह पे बोलूंगा, ये रियलिटी है, कई लोगों को बुरा लग सकता है, बट एक अमीर आदमी ना गरीब आदमी को अपने साथ बैठने नहीं देता, वो चाहता ही नहीं वो बैठे, क्योंकि ऑस्मोसिस यहाँ पे भी काम कर रही है और ये अमीर आदमी को पता होता है, मतलब they feel, they will feel discomfort.
वो बैरियर लगा के बैठे होते हैं, नो एंट्री फॉर यू. हाँ। हम्म।
जैसे आप पार्टी में भी बात करेगा ना, कोई गरीब आदमी या कोई नीडी आदमी किसी ऐसे आदमी से जो उसे हेल्प कर सकता है, वो बात करेगा, उसे पता लगेगा यार मेरे से मांगेगा ये, वो, उसे ना बस फटाफट रफा दफा करो।
एक्चुअली वो ऐसे ऐसे सर्कल में रहता है कि उसके थॉट प्रोसेस में जो क्वेश्चंस भी है ना, उसका जो कम्युनिकेशन स्किल्स भी है, उसी बातों के इर्द गिर्द घूमता है।
राइट,
और अमीर आदमी देखते ही समझ जाता है यार ये तो हमारे लेवल का बंदा ही नहीं है।
राइट,
अब अगर ये बोलेगा, क्योंकि आप जो बोलेंगे वो वही बोलेंगे जो डायरेक्टरी में फीड हुआ है, और फीड वही होगा जैसे सर्कल में आप रहेंगे।
राइट, राइट।
तो सर्कल चेंज करना बड़ा इंपॉर्टेंट है, है ना?
तो ये हो गया पहला। अब ये इसके ऊपर हम बहुत लंबी बातें कर सकते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट तो है बट होगा कैसे।
हम्म हम्म।
तो अभी एक सीरीज, अभी एक सीरीज मैंने लोगों को मतलब प्रोवाइड करनी शुरू करी है, that is forty days to financial transformation.
बैरियर लगा हुआ है। hmm हम्म।
तो वो बेसिकली एक आम आदमी के लिए सीरीज है कि वो समझे अमीर बनना सिंपल है, इजी नहीं है, बट वो सिंपल के स्टेप्स पता होने चाहिए। तो वो चालीस स्टेप्स हैं। मैं कहूँगा जितना मुझे आता है, मैं नहीं कहता यार मैं अंबानी हूँ या मेरे को इतना ज्यादा नॉलेज है, बट जो मैंने लाइफ में सीखा है कि भाई मैंने जीरो से, हाँ स्टेप्स हैं, थोड़ी लंबी लंबी वीडियोस हैं बट लोगों को पसंद आ रही हैं, तो आप उसे बस सुन लो, आपके दिमाग में जाने दो, आपको पता भी नहीं लगेगा आपकी लाइफ में चेंजेस आएंगे, क्योंकि वो आएंगे, क्योंकि आप किसी को सुन रहे हो तो आपके दिमाग में वो बात आएगी और शायद आप कुछ कुछ करने लग जाओ, कुछ कुछ, तो वो कुछ कुछ से बहुत कुछ होगा, बट वो आज नहीं पता लगेगा आपको, क्योंकि अगर प्लेन अपनी एक डिग्री की भी डायरेक्शन चेंज कर देना तो उसकी डेस्टिनेशन ही कुछ और हो जाएगी, वो डेस्टिनेशन ही कुछ और हो जाएगी।
उसके कुछ पॉइंट्स आपने फोर्टी पॉइंट्स आपने कुछ कंसीडर किए हैं। ग्रेट। हम्म। बिल्कुल। वो दूसरे दूसरे देश में पहुंच जाएगा। बिल्कुल।
तो वही लोगों के लिए है, वो अभी समझ नहीं आएगा बट विद द टाइम आएगा।
वो मुझसे किसी ने पूछा ना कि सर आपने ट्रांसफॉर्मेशन की है तो बहुत टिपिकल टास्क है, हम करते हैं तो कुछ होता ही नहीं है।
हाँ,
तो मैंने उनके सामने एक प्लेन पेपर रखा, मैंने पेन दिया, मैंने कहा इस पर एक डॉट लगाओ, तो उसने पेन से ऐसे डॉट टच कर दिया। अब ए फोर शीट पर एक पेन का डॉट है, मैंने कहा इससे कुछ फ़र्क पड़ा इस पेपर पे? कह रहे नहीं। मैंने कहा इसको लगाते रहो, लगाते रहो, लगाते रहो, एक टाइम ऐसा आएगा पूरा पेपर नीला हो जाएगा, इसमें डॉट लगाने की जगह नहीं बचेगी। बस आपको वही इंतज़ार करना है कि लगातार कंसिस्टेंसी से एक जैसा, मैं कहता हूँ ना हर बार लगातार बस एक जैसा करना मुझे पसंद है।
राइट।
तो जब लगातार करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते हैं, तो रिजल्ट्स भी मिलना शुरू होते हैं। तो बात यही थी कि बैरियर लगा हुआ है, लोग घुसने देना नहीं चाहते, तो उस बैरियर को कैसे तोड़ा जाए?
वो मैंने आपको बता दिया, वो अब सीरीज में लोगों को फायदा आएगा।
आप उसमें देख सकते हैं आराम से अच्छे से।
हाँ, एक इतना छोटा नहीं है उसके ऊपर बात करना, क्योंकि it is difficult to get into a rich circle, it is difficult, वो आपको नहीं बैठने देते, बट आप कुछ ऐसा कर सकते हो जिससे आप उस सर्कल में एंट्री कर सकते हो।
हम्म, yes, बिल्कुल
सो ये हो गया पॉइंट नंबर 1।
जी।
पॉइंट नंबर 2, अभी आपने जो बोला कि करते रहना, बेसिकली करना क्या है, so I call it MVP.
Again repeat, MVP friends, MVP, note it down.
MVP, yes. So होता है, हाँ, So MVP का मतलब मैं बोलता हूँ most valuable and profitable activities.
Okay,
So होता क्या है कि हम पूरे दिन में ना 24 घंटे हमारे पास, बट बड़े से बड़ी कंपनी का सीईओ भी ना 24 घंटे काम नहीं करता।
हम्म, बिल्कुल,
सच बताऊं मैं आपको, प्रोडक्टिव टाइम होता है सिर्फ 2.5 से 3 घंटे का।
हाँ,
वो ही प्रोडक्टिव टाइम होता है जिससे आपकी कंपनी चल रही है या वो बड़ी बन रही है या बिजनेस बढ़ रहा है या आप जो भी कर रहे हो, आपको ये डिसाइड करना है कि आपके लिए एमवीपी क्या है। किसी बच्चे के लिए वो पढ़ाई करना हो सकता है।
बिल्कुल,
आप आज अपनी जॉब करते हो तो जॉब में भी आपको पता होगा मेरे लिए मोस्ट वैल्यूएबल काम क्या है, अगर वो नहीं किया तो साला जॉब से निकाल देंगे। तो वो क्या है, वो नहीं किया तो गड़बड़ हो जाएगी।
कि उतना आउटपुट तो मुझे देना ही देना है जितना रिक्वायर्ड है।
हाँ, वो, वो उसका कुछ काम होगा कि ये मेरा काम होता है, ठीक है।
हम्म,
बट एमवीपी ना लोगों को समझ नहीं आता, क्योंकि वो क्या करते हैं ना, दिन में एंग्री बर्ड भी खेलते हैं, मुझे नहीं पता आजकल कौन सा गेम चल रहा है, तो मैं मेरे फोन में एक भी गेम नहीं है।
हम्म, <laughs>
एक चेस होगा वो मैं कभी कभी खेलता हूँ, तो otherwise there is no game.
अच्छा,
So कहने का मतलब क्या है कि लोगों को ना समझ नहीं आता कि उनका दिन कब निकल गया।
हम्म,
ये बहुत बड़ा चैलेंज है। आपने पूरे दिन में देखो, जिंदगी में दिन लिमिटेड है, भगवान ने लिख रखे हैं इतने दिन मिलेंगे, एक दिन निकल गया मतलब मजाक हो रहा है क्या?
हम्म,
दिन कैसे निकल गया? आपने कुछ किया। देखो लाइफ में ना हैपनिंग होनी चाहिए, लाइफ कुछ ना कुछ होता रहे, कुछ कुछ ना कुछ नहीं।
हर रोज कुछ नया होना चाहिए, एक्साइटिंग होना चाहिए।
ऐसा देखो, आप और मैं बोल सकते हैं, कई लोग जॉब में होते हैं उनका वही फिक्स शेड्यूल होता है, बट मैं बोलूंगा आप 9 टू 5, मैंने ऐसा बोला हुआ है कि आप 9 टू 5 जो भी करते हो ना, उससे आपका घर चलता है।
<laughs> हाँ, हम्म,
तो आप 5 टू 9 भी सोचो कि आप क्या कर सकते हो जिससे आपकी जिंदगी बदले।
क्या कर सकते हैं? यस,
अब एमवीपी क्या है, जब आप कोई बिजनेस में होगे तो आपको एमवीपी ज्यादा समझ आएगा, अगर आप सेल्स में होगे आपको एमवीपी ज्यादा समझ आएगा, क्योंकि वहां पे आपको पता है कि भैया प्रोस्पेक्टिंग से और फॉलोअप से लीड कन्वर्ट हो सकती है और इससे सेल निकल सकती है।
हम्म, हम्म,
चाहे आप गाड़ी बेच रहे हो, चाहे प्राइवेट जेट बेच रहे हो, चाहे आप घड़ी बेच रहे हो, चाहे कपड़ा बेच रहे हो, मुझे नहीं पता आप क्या बेच रहे हो, बट बेचने से पैसा आता है, ठीक है।
बिल्कुल, हम्म, बिल्कुल ठीक बात है।
तो कहने का मतलब क्या है, बिजनेस अगर आप कर रहे हैं तो आप मेरे से ज्यादा रिलेट करेंगे, मेरे से ज्यादा रिलेट करेंगे।
हम्म,
अगर आप एक entrepreneur हैं, आप स्टार्टअप कर रहे हैं, मेरे से ज्यादा रिलेट करेंगे। तो आपका ना जो एमवीपी है उसे बढ़ाओ और उसकी तरफ ध्यान दो।
हम्म,
तो तीसरा है jam sessions.
Jam session.
Jam sessions. तो जैम सेशंस क्या होते हैं, जैसे आप
अभी जैम ना क्लियर कर दो, बहुत से वो हीरे वाला जैम समझेंगे, कुछ वो ट्रैफिक जैम वाला जैम समझेंगे।
कोई कोई फ्रूट वाला भी जैम समझ सकते हैं।
<laughs>
सो जैम बेसिकली क्या होता है, जब हम कॉलेज में थे तो जस्ट अ मिनट होता था वो, नहीं ये है नहीं वो वो कॉलेज वाला मैं बता रहा हूँ।
अच्छा जस्ट है, जस्ट।
तो उसमें क्या होता था, एक मिनट में बोलना होता था, फिर बैंग ना टेबल में, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं कितने साल हो गए।
हम्म। हाँ। गेम्स होते नहीं बहुत अच्छे अच्छे।
हाँ वो डिबेट डिबेटिंग सोसाइटी का मैं पार्ट था, तो उसमें बड़ा मजा आता था। सो अगेन तो कंटिन्यू करते हैं। सो जैम सेशंस क्या होते हैं, एक ऐसा टाइम पीरियड आप निकालते हो जिसमें आप वो एमवीपी की तरफ ध्यान देते हो, या फिर या फिर आप प्लानिंग की तरफ ध्यान देते हो।
ओके।
प्लानिंग भी एक इंपॉर्टेंट चीज होती है कि मैं लाइफ में जा किस डायरेक्शन में रहूँ।
हम्म।
भाई आज से एक साल हो गया होगा इस बात को, जब मैंने जिम शुरू किया था नया नया, तो कहाँ का पर्सन था, एक मिनट, तो यूरोपियन कंट्री का था, एग्जैक्ट कंट्री याद नहीं आ रही एकदम से दिमाग में।
हम्म।
सो, वो ना बड़ी अच्छे से एक्सरसाइज कर रहा, और जो भी वो मतलब जैसे सेट कंप्लीट करता, वो अपनी एक छोटी सी डायरी थी उसके बाद उसमें कुछ लिखता, वो कुछ लिख रहा था, मुझे नहीं समझ आया क्या करता रहा, मैं देख रहा था उसे।
नोट कर लेता, हाँ।
फिर मैं मेरे में क्यूरोसिटी होती है और मेरे को बोलने में कोई हिचक है नहीं, तो मैंने जाके उससे बात करी। मैंने कहा आप क्या लिख रहे हैं अपनी डायरी में? तो उसने मुझे बताया कि मैं अपनी लास्ट परफॉर्मेंस और आज की परफॉर्मेंस को कंपेयर कर रहा हूँ, और जो भी मैं जो भी मैंने आज किया वो मैं लिख देता हूँ। सो, आज जो मैंने वेट लिफ्ट किया है या जो भी मैंने आज एक्सरसाइज करी है वो मैंने लिख दी है। तो मुझे मेरे को मुझे पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ और किस डायरेक्शन में बढ़ रहा हूँ।
हम्म।
मतलब अगर मैं वेट धीरे धीरे अपना बढ़ा पा रहा हूँ,
तो स्ट्रेंथ बढ़ रही है बॉडी की, लिफ्टिंग कैपेसिटी बढ़ रही है।
हाँ, उसकी कई सारी चीज़ें थी कि मेरी बॉडी फैट परसेंटेज मैंने लिखी हुई है, मेरी एक महीने के बाद की बॉडी फैट परसेंटेज मैंने लिखी हुई है, अगले महीने की मुझे लिखनी है, मेरे बॉडी का प्रोटीन लेवल क्या है वो मुझे लिखना है, मेरी बॉडी के मिनरल लेवल क्या है मुझे लिखना है, मेरी बॉडी का वाटर लेवल क्या है मुझे लिखना है, मेरा बीएमआई क्या है, और एकदम फिट, मतलब उसकी छः फुट दो इंच ऐसे हाइट होगी, एकदम से हैंडसम सा लड़का, और उसकी एज मतलब शायद आप ही की जितनी होगी उस टाइम पे, तो उसकी एज तो ज़्यादा थी बट वो लग नहीं रहा था इतना।
हम्म। बिल्कुल। अच्छा। अब दो बातें बोल दी, एज होगी आप ही की इतनी होगी, उसकी एज ज्यादा होगी।
<laughs> आ, ठीक है, अब आप समझ गए हो मेरी बात को। सो, कहने का मतलब क्या है कि मैंने एक चीज़ समझी कि he was so concentrated on what he is doing and where is he going.
<laughs> hmm.
So जो एथलीट लेवल के लोग होते हैं, जो अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं, उस तरीके के लोग होते हैं, जो ओलंपिक में जाते हैं, जो लोग होते हैं, उन्हें इस चीज़ से फर्क पड़ता है कि हर दिन हम अपने गोल की तरफ आगे बढ़ पा रहे हैं या नहीं बढ़ रहे।
बिल्कुल। या नहीं।
आम आदमी सोचता ही नहीं है यार, उसे उसकी प्रोग्रामिंग में ही नहीं है।
देखते हैं ना जिम में आते हैं, दो दो तीन तीन साल से मेंबरशिप है, कभी कभी आते हैं और माहेश्वरी जी क्या हाल है, कल आए थे क्या? अरे मैंने कहा यार मेंबरशिप दिए डेली आएंगे, आप बताओ कब आए थे? आया था पिछले हफ्ते। तो भाई साहब क्या करना चाह रहे हो? अरे हम तो इसलिए आए थे, थोड़ा लोग मिल लेते हैं, बातचीत हो जाती है, थोड़े बहुत हाथ पैर खुल जाते हैं।
थोड़ा लोग मिल लेते हैं।
मैं ठीक है बेटा, पूरी जिंदगी तुम्हारे हाथ पैर खुलते ही रहेंगे और खुलते खुलते नीचे बह जाएंगे सारे।
देखो हम लोगों को सही नहीं कर सकते, जिसे सही होना होगा ना, वो क्या ना, प्यासा खुद कुएं के पास आता है।
बिल्कुल।
इंग्लिश में कहावत है, when the student is ready teacher appears.
Hmm.
सो, हम ज़बरदस्ती किसी को नहीं सिखा सकते। आप किसी को ज़बरदस्ती फिटनेस के लिए भी मोटिवेट नहीं कर सकते।
हाँ, बिल्कुल।
जिसे चाहिए वो पहुंचेगा, वो पूछेगा।
वो तो उसका इनर मोटिवेशन है, जिस दिन जाग जाएगा ना, उस दिन से वो करना शुरू कर देगा।
बट वो एनवायरनमेंट के ऊपर होता ना चलो वो आ रहा है एनवायरनमेंट में, शायद किसी दिन जाग जाए, क्योंकि वो अपने पूरे चौबीस घंटे में से एक घंटा तो चलो कभी कभी निकाल रहा है, वो भी अच्छा है ना से तो, हाँ ना से तो वो अच्छा ही है।
हाँ। बिल्कुल। हम्म। कुछ तो वो भी नहीं कर रहे हैं।
एनीवेज, सो जैम सेशंस क्या होते हैं कि ये जो फोन है ना, ये आपकी सबसे बड़ी कमजोरी है। We are addicted to this cell phone.
Hmm.
So आप इसे है ना पैंतालीस मिनट, मैं बोलता हूँ फोर्टी फाइव मिनट या गुड इनफ टाइम होता है, इसे त्याग दो, टीवी को त्याग दो। मैं कहता हूँ आपको सूसू करने भी नहीं जाना। पैंतालीस मिनट आपके हैं। और आप, मैं जेन्युइनली बता रहा हूँ, आप लोग ट्राई करना और इस वीडियो पर कमेंट करना, आप पैंतालीस मिनट में ना आपको शिवरिंग होने लग जाएगी, चुल मचेगी, कुछ तो करूं, कुछ उठ जाऊं।
हम्म। हम्म।
या आप, आप पढ़ने बैठे ना, मान लीजिए कोई बच्चा पढ़ रहा है, तो अगर वो पैंतालीस मिनट सेल्फ स्टडी कर रहा है ना, उसे मन करेगा यार जाके किचन से कुछ खा ही आता हूँ।
हम्म। हम्म।
अब होता क्या है कि जैम सेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आपको ये मैं आज से नहीं कर रहा हूँ, ये मैं कई सालों से कर रहा हूँ, और मैं आपको जेन्युइनली बता रहा हूँ इसके मैजिकल रिजल्ट्स हैं। आपकी एमवीपी और आपकी प्लानिंग उस जैम सेशन में होनी चाहिए, और दिन में कम से कम एक जैम सेशन होना चाहिए।
ग्रेट।
और अगर आप जल्दी सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो दिन में दो जैम सेशन होने चाहिए। टाइम आप डिसाइड करें, मिनिमम फोर्टी फाइव मिनट्स का, उससे कम नहीं।
मिनिमम 45 मिनट का? ग्रेट।
और एक जैम सेशन मॉर्निंग में जरूर होना चाहिए, अर्ली मॉर्निंग, जब आपके वहाँ कोई ना हो। होता क्या ना, सुबह सुबह अगर आप उठते हो, आप पाँच बजे छः बजे, मतलब सात तो लेट हो जाएगा, आप छः बजे तक उठते हो, तो होता क्या उस वक्त दुनिया ज़्यादातर सो रही होती है, कोई आपको फ़ोन नहीं करेगा, कोई नहीं करेगा आपको फ़ोन, ठीक है, कोई आपको मैसेज नहीं करेगा, तो आपको इसकी यूजेज ही नहीं है एक्चुअल में।
हम्म। हम्म।
तो आपको पता है दुनिया इस वक्त सो रही है और आप पैंतालीस मिनट आराम से दे दोगे। बट अगर आप वही काम करोगे दोपहर में या रात में, तो आपके अंदर चुल होगी, यार मेरी गर्लफ्रेंड का तो मैसेज नहीं आ गया, हाँ मेरा कहीं किसी का बॉस का तो नहीं आ गया, किसी कुछ भी हो सकता है।
हाँ, चेक कर लेते हैं एक बार।
अगर आप सुबह सुबह एक ऐसा काम कर लेते हो ना जो आपको डिफिकल्ट लगता है और आपने वो कर लिया, आपकी विल पावर बढ़ जाती है। और विल पावर एक मसल की तरह होती है।
हम्म। बिल्कुल।
आपको मसल्स के बारे में मेरे से ज़्यादा पता है कि अगर आप मसल को यूज़ नहीं करोगे तो मसल एट्रोफी हो जाती है।
हम्म।
आपको अगर मसल एट्रोफी हो रही है तो मतलब मसल आपका खत्म हो रहा है, उल्टा, हाँ खत्म हो रहा है वो।
ड्रेन हो रहा है बिल्कुल आपका। हम्म।
तो आपकी विल पावर भी ना मसल ही होती है, अगर आप उसे यूज करोगे तो बिल्डअप हो जाएगी, फिर आप कुछ भी कर सकते हो।
हम्म।
मतलब आपके अंदर ये होगा कि यार मैं कर लूंगा। बट अगर आप विल पावर को यूज नहीं करोगे ना तो आप ना नेगेटिविटी वाले मोड में चले जाओगे, आपको लगेगा मैं नहीं कर सकता यार, आपको ना अपने ऊपर डाउट होने लग जाएंगे। तो तीसरा मैंने बताया यहाँ पर जैम सेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है।
जैम सेशन करना चाहिए मिनिमम 45 मिनट और एटलीस्ट 2 टाइम अ डे।
अगर टू टाइम्स वो लोग करें जिन्हें जल्दी होना है, मतलब हर बंदा नहीं कर पाएगा, तो
<laughs> पहले एक बार में ही पक्के हो जाएं, क्योंकि वही करना टिपिकल टास्क हो जाता है।
वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब ऑनेस्टली स्पीकिंग आज की डेट में मैं खुद जैम सेशंस बहुत ज़्यादा नहीं करता, क्योंकि अगर मैं जैम सेशंस करूंगा मैं अल्ट्रा प्रोडक्टिव मोड में चला जाऊंगा। अभी मैं लाइफ बड़ा चिल मोड पे जी रहा हूँ, वो अल्ट्रा प्रोडक्टिव मोड हो जाता है। उस वक्त आपको, आप इतनी तेजी से चीजें करने लग जाओगे ना, आपको पता ही नहीं लगेगा, आप पागल हो जाओगे। मतलब ऐसा पागल ऐसे नहीं, रिजल्ट्स देख के पागल हो जाओगे, रिजल्ट्स देख के पागल हो जाओगे, क्योंकि आप, आप बैक टू बैक कुछ ना कुछ करते ही जा रहे हो यार।
हम्म।
मान लो जब मैं अपना प्लान करता था, ठीक है कोई बुक लॉन्च करनी है वो हो गई, कोई सीरीज बनानी है वो हो गया, सेमिनार करना है वो हो गया, मतलब करते जा रहे हो back to back back to back, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ। और जब आप इतनी सारी देखो करोगे तो रिजल्ट आएगा, कुछ करोगे रिजल्ट आएगा, कुछ करोगे रिजल्ट आएगा, तो क्या है सीढ़ियां चढ़ते जा रहे हो तो सक्सेस फास्ट हो जाएगी।
बिल्कुल।
So jam sessions are like beast mode on. आप ट्राई करना, मतलब जो लोग सुन रहे हो वो ट्राई करो।
बिल्कुल बिल्कुल।
वो म-, मैं बोल नहीं सकता कितने गुना करेगा, बट
ट्वेंटी एक्स कर देगा आपकी स्पीड को भाई। मुझे लगता है ट्वेंटी करेगा, फिफ्टी भी करेगा, हंड्रेड भी करेगा, थाउजेंड भी करेगा, डिपेंड्स ऑन योर कैपेबिलिटी.
कुछ भी करेगा, मैं कहता हूँ कुछ भी करेगा। आज से आप बहुत तेजी से बढ़ोगे। मतलब आप सोचो जो बच्चा, मैं कहता हूँ 45 मिनट्स की सेल्फ स्टडी बहुत अच्छी होती है।
हम्म।
अगर कोई बच्चा 45 मिनट्स की सेल्फ स्टडी कर रहा है ना, वो मार्क्स उठा के देख ले भाई अपने। 45 मिनट्स डेडिकेटेड, नो फोन नथिंग, वो 45 मिनट्स आपके हैं। और कभी-कभी आपको पता नहीं लगेगा, 45 मिनट तो आपने सोचे थे ना, आप तो घड़ी भी नहीं देख रहे थे, आप 2 घंटे 2.5 घंटा मॉन्क मोड में बैठे हुए हो, नहीं पता ही लगता आप, क्योंकि कुछ कर रहे हो ना।
हम्म। <laughs> नहीं, ठीक कह रहे हैं आप।
और मैं कैसे करता था जैम सेशन, तो मैं अपना बता देता हूँ। ए फोर साइज का जो ब्लैंक पेपर होता है ना, वो मेरा फ्रेंड है। आज की डिजि-, डिजिटल दुनिया में भी आईपैड का जमाना है, मेरे को पता है, बट मैं तो पेपर पे ही लिखता हूँ। मतलब मैं,
प्रिंटेड मटेरियल सबसे बेस्ट रहता है,
मतलब बचपन की आदत है, चाहे गलत कहो चाहे सही कहो, और लोग कहेंगे पेपर वेस्ट कर रहा है भाई, बट ठीक है, उन पेपरों ने मुझे हेल्प करी है, तो वो पेपर मेरे फ्रेंड्स हैं।
बनाया है।
तो उस पेपर से ना दूसरे वाले पेपर आ जाते हैं। आजकल तो लाल बंद हो गए हैं, बट <laughs>
<laughs> करेंसी, करेंसी पेपर से ही बनती है ना, तो इसीलिए हम पेपर के फॉलोअर हैं।
हाँ तो हाँ, तो मैं तो फॉलोअर हूँ। तो वो ब्लैंक पेपर जो है ना, वो आपकी इतना बढ़िया दोस्त है, क्योंकि आप उसमें ना लिखते हो, आप इंट्रोस्पेक्शन कर रहे होते हो, आप बात कर रहे होते हो, आप सोच रहे होते हो यहाँ से यहाँ कैसे पहुंचेंगे। सो यू प्लान। सो अब आ जाता है इसके बाद फोर्थ स्टेप, सीधा फोर्थ स्टेप पे आ जाते हैं। सो इसे मैं बोलता हूँ बैकवर्ड विजन। तो बैकवर्ड विजन क्या होता है कि आप अपने आप को इमेजिन करो कि आप अपने आप को कहाँ देखना चाहते हो। एक टाइम पे जैसे मेरी लिमिटेड थिंकिंग थी, तो मैं अपने आप को ना वहीं तक देख सकता था।
हम्म,
ठीक है, एग्जाम्पल के लिए जब मैंने YouTube शुरू किया तो मेरी एक थिंकिंग थी कि 1 लाख सब्सक्राइबर चाहिए। तो 1 लाख सब्सक्राइबर थे ही नहीं, 2000 सब्सक्राइबर बड़ी मुश्किल से हुए थे। तो जब 2000 सब्सक्राइबर हो गए तो मैंने अपने लिए एक विजन बनाया कि 1 लाख सब्सक्राइबर चाहिए। बैकवर्ड विजन क्या कहता है?
हम्म,
बैकवर्ड विजन कहता है कि यार आप ना उल्टा सोचो, आप ये मान लो 1 लाख हो गए हैं, आप ये मानो 1 लाख हो गए हैं, लिख लो 1 लाख हो गए हैं। तो अपने आप से पूछो कि 1 लाख सब्सक्राइबर पे पहुंचने के लिए आपने कितनी वीडियोस बनाई होंगी।
हम्म,
तो मैंने कहा यार कम से कम 100 वीडियो तो बनाई होंगी, ऐसा बोला।
ठीक बात, बिल्कुल।
ठीक है, दो, 2000 तक 10 वीडियो बन चुकी थी, ये ज़्यादा हो गई होंगी, कुछ एग्जैक्ट, एग्जैक्ट याद नहीं है ऐसे, बट मान लो मैंने लिखा 100 वीडियोस बनानी होंगी, और 100 वीडियोस बनानी होंगी तो 100 टॉपिक्स के ऊपर वीडियो चाहिए होंगी। नीचे लिखा टॉपिक्स, अब वो टॉपिक्स क्या होंगे वो तो सोचा ही नहीं।
हंड्रेड।
फिर अपने को जितना आता है उस टाइम के हिसाब से तो मैंने लिखने शुरू करे, 30-40 टॉपिक तक लिख पाया मैं कि यार इतने पे तो मैं वीडियोस बना लूँगा, ये अलग-अलग टॉपिक्स हैं, इन पे वीडियोस बन सकती हैं।
हम्म,
ठीक है, उस उस एक जो चालीस, तीस चालीस टॉपिक्स तक लिखे, फिर आगे के ब्लैंक पेजेस छोड़ दिए कि इन्हें फिल करने हैं, हंड्रेड करने हैं, ये इन पे बनाए होंगे।
हम्म।
फिर क्या किया होगा, उससे पहले मेरी पचास वीडियो हो गई होंगी, उससे पहले मेरे पचास हज़ार सब्सक्राइबर हुए होंगे, तो पचास वीडियो पे पचास हज़ार सब्सक्राइबर हुए होंगे एग्जाम्पल।
हम्म।
पच्चीस वीडियो पे ऐसे लिखा कि पच्चीस हज़ार सब्सक्राइबर हो गए होंगे, ऐसे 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 कुछ लिख लिया।
एक एक टेंटेटिव लिख लिया कि भाई कब कब क्या क्या होगा।
तो अब लिखा कि अब यहाँ से देख, ये जीरो से दो हज़ार पर रह तू, तो दो हज़ार से दस हज़ार सब्सक्राइबर के लिए कितनी वीडियोस चाहिए होंगी, तो स्टार्टिंग में ज़्यादा चाहिए होंगी।
हम्म।
तो मैंने कहा स्टार्टिंग में बीस वीडियो चाहिए। मैंने कहा अच्छा अभी टॉपिक्स वो चालीस लिखे थे, तो चल बीस वीडियोस बनाते हैं। अब बीस वीडियो एक दिन में तो बनेंगी नहीं, तो आज क्या करना है, आज एक वीडियो बनानी है, ठीक है, तो अगले बीस दिन तक बीस वीडियोस बनानी है। तो जब वो बीस दिन तक बीस वीडियो बनाई गई, और अब उनमें क्या होगा, अब एक एक टॉपिक के ऊपर लिखो। अब टॉपिक के ऊपर क्या क्या बोलोगे, क्या लिखना है, तो तो ये बैकवर्ड विजन क्या हुआ कि यार मैं जहां पे जाना चाहता था उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, और फिर मैंने क्या क्या किया होगा, और आ जाओ डे वन पे, यहां से क्या क्या किया, तो you have your road map.
हम्म। बिल्कुल, क्या कंटेंट लिखना है, क्या बोलना है, कैसे डिलीवर करना है। हम्म। बिल्कुल, यही रोड मैप होता है।
तो
किसी भी सक्सेस जर्नी को कंप्लीट करने का रोड मैप ही ये है कि आप कहाँ पहुंचना चाहते हो, उसके लिए आप शुरुआत कैसे करोगे।
आपको सिक्स पैक एब्स चाहिए, ये तो आपको आज पता है कि मुझे ये करना पड़ेगा, इस दिन तक मेरा इतना होगा, इस दिन तक इतना होगा, इस दिन तक इतना होगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
मान लो आपको पता है कि मेरी मेरी एब्स विजिबल होंगी जब मेरा बॉडी फैट परसेंट दस ग्यारह का होगा या नौ का होगा, जो भी है, ठीक है। तो आज आपको पता है एग्जाम्पल, आज आपका सोलह सत्रह अठारह का फैट परसेंटेज है, तो आपको पता है कि यार अगर मुझे दिसंबर में करना है, यहाँ से साठ दिन बाद करना है, सत्तर दिन बाद करना है, तो उसके मिड में तीस दिन बाद तक मैं कहाँ पर हूँ और उसके बाद मैं कहाँ तक हूँ, तो फिर आपको डे वन पे पता है कि मुझे आज से क्या करना है, क्या डाइट लेनी है।
हम्म।
तो this is the backward vision which works in every field. अगर आपको सेल के अंदर कोई टारगेट अचीव करना है, आपको अपनी कंपनी के लिए मान लीजिए दस लाख रुपए की सेल करनी है, तो पहले दिन तो होगी नहीं, बट आपको कितने टाइम में करनी है, आप क्या करते हो, आपको कितने कस्टमर्स चाहिए होंगे, कितनी सेल चाहिए होगी, उसके लिए क्या करना पड़ेगा। So that's a concept of backward vision that you think backward. अब मुझे क्लास में फर्स्ट आना है, ठीक है जी, फर्स्ट आना है, फर्स्ट आने के लिए कितने परसेंट मार्क्स चाहिए, एग्जाम्पल आप कहते हो यार हंड्रेड ही चाहिए, मेरे मार्क्स ही नहीं कटने चाहिए, मैथमेटिक्स में हो सकता है एग्जाम्पल, ठीक है, तो मेरे मार्क्स ही नहीं कटने चाहिए, मैं इतना एक्यूरेट हूँ, मेरे मार्क्स ही नहीं कटेंगे।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सारे लोग लेके आते हैं।
अब मुझे मार्क्स ही नहीं कटेंगे तो मुझे पूरा सिलेबस आता होगा, एग्जाम से एक दिन पहले मैं रिवीजन कर चुका हूँ, तो उससे एक महीना पहले मैं अपना सिलेबस खत्म कर चुका हूँ, और आज छह महीने हैं, तो छह महीने में पंद्रह चैप्टर्स हैं, तो मैं इतने इतने टाइम में इतने इतने चैप्टर्स करूंगा, उसकी ऐसे रिवीजन करूंगा, उसके सैंपल पेपर्स करूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, तो you can write. And day one पे क्या करूंगा, चैप्टर वन से शुरू करूंगा।
<laughs> ग्रेट स्टेप वन तो यहीं से शुरू हुआ।
<laughs> हाँ, तो उल्टा आपको पता है ना बैकवर्ड विजन, तो बट ये सबको एकदम से क्लियर नहीं होगा, कोई बड़े टारगेट के लिए क्लियर नहीं होगा, क्योंकि वो फॉग है।
हाँ, छोटे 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 टारगेट बनाते जाएंगे, अचीव करते जाएंगे, तो आपका रोड मैप बनाने का प्रोसेस भी बढ़िया हो जाएगा।
आपको ना पहला स्टेप पता होता है, पहली सीढ़ी तो दिख रही होती है, सबको दिख रही होती है, जिंदगी की पहली सीढ़ी सबको दिख रही होती है, और जो आखिरी सीढ़ी है ना, वो ऐसा है जैसे एक टेंपल है, चाइना के अंदर एक टेंपल है, वो टेंपल दिख रहा है, पहली सीढ़ी दिख रही है, बीच में बादल है।
हम्म, <laughs> अच्छा।
<laughs> एग्जा, एग्जा, ऐसा मानो कि आपकी जो सक्सेस है ना वो कुछ ऐसी है, आपको विराट कोहली बनना है, ठीक है, वो दिख रहा है, वो बीच में बादल दिख रहे हैं, कुछ नहीं पता कैसे होगा, बट आपको पहली सीढ़ी दिख रही है।
हाँ। हम्म, हम्म। बिल्कुल। <laughs> पहली सीढ़ी दिख रही है, यहाँ से स्टेप शुरू लो,
पहली सीढ़ी है भाई मेरे पास में क्रिकेट अकेडमी है, मैं वहां जाऊंगा और जाके पहले बेसिक सीखूंगा, ये पता है, तो वो तो करना ही पड़ेगा ना।
ज्वाइन करना है। ठीक बात है, बिल्कुल। हम्म।
तो दैट इज हाईली इंपॉर्टेंट। फिर जो दिखता है ना वो पहली सीढ़ी क्या है, लाइफ में जो अपॉर्चुनिटी मिल रही है, कोई इंटर्नशिप मिल रही है कर लो। भाई आप कहोगे जी मेरे को तो पचास हज़ार की जॉब चाहिए, अरे पच्चीस की मिल रही है पच्चीस की करो ना, दिमाग में है, बट आज जो मिल रहा है वो तो ले, कर तो सही कुछ।
बिल्कुल। और हो सकता है कि उसमें आपको ज्यादा लर्निंग मिल रही हो।
सेटल नहीं होना, मैं नहीं कह रहा आप सेटल हो जाओ लाइफ में, कि अपने दिमाग में जहाँ पे सेटल हो गए ना कि यार यही है बस मेरी दुनिया, वो खत्म है, फिर वो आप कुएं के मेंढक हो गए। आप ये सोचो यार ये आज है, आज मेरी घर की परिस्थितियां ऐसी हैं कि चाहे दस बीस तीस हजार रुपये मिल रहा है, ये मेरे लिए जरूरी है कमाना, बट मेरे को सीखने को मिल रहा है, मेरे को लोगों से मिलने को मिल रहा है, यार आज मैं करूंगा ना, और वही चाहे झाड़ू मारने का काम हो, करूंगा बेस्ट, अपना बेस्ट दूंगा भाई, मतलब अपना बेस्ट दो।
बेस्ट अपना।
देखो परफेक्शन इज अ मिथ, तो we do not know what is a perfection, but मैं अपना बेस्ट दूंगा और मैं प्रोग्रेस करूंगा।
हम्म।
सो, ये एटीट्यूड लाना भी बहुत जरूरी है।
हम्म।
एंड सबसे लास्ट में ये आ जाता है यार, आप लाइफ में कामयाब बनो ना बनो, अच्छे इंसान जरूर बनना, क्योंकि मैं कहता हूँ कामयाबी से ऊपर ऊपर है अच्छा इंसान बनना।
बिल्कुल।
कहने का मतलब क्या है कि आपके मॉरल्स है ना, आप कॉम्प्रोमाइज मत करो।
हम्म।
जो बचपन में माँ बाप ने संस्कार दिए ना, वो बड़े सोच समझ के दिए, बहुत सोच समझ के दिए। क्योंकि एंड में ना, जब लाइफ में हम आगे बढ़ते हैं ना, मैंने कई लोगों को देखा है, एक मैं वीडियो देख रहा था सर, एक अंकल रिटायर हुए हरियाणा रोडवेज से।
अच्छा।
तो जब उनका आखिरी दिन था ना, उसके बाद से रिटायरमेंट शुरू होनी थी, जॉब का आखिरी दिन था, उनके चेहरे पे ना एक चमक थी, एक आंखों में चमक थी। वो वीडियो कई लोगों ने देखी होगी। ही वॉज सो प्राउड कि मैंने पूरी निष्ठा से अपना काम किया। उनके जो मॉरल्स रहे होंगे, उनका जो डेडिकेशन रहा होगा, जो एफर्ट रहा होगा, वो एक नेक्स्ट लेवल का रहा होगा।
हम्म।
मैं ऐसा उनके चेहरे को देख के समझ पा रहा हूँ कि मतलब उन्होंने बहुत अच्छे से किया। तो कई चीज़ें होती हैं जो आपको आज नहीं समझ आएगी। आज के लोगों को लगेगा पैसे ही सब कुछ है, है इम्पोर्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट हमें ना पैसा चाहिए ब्लेसिंग्स के साथ।
बिल्कुल। हम्म।
आपको थोड़ा सा लेट मिल जाए चलेगा, बट कई चीज़ें और इंपॉर्टेंट है, जैसे रिस्पेक्ट, वो आपको ना अर्न करनी पड़ती है, मांगने से नहीं मिलेगी।
हम्म।
तो रिस्पेक्ट का बड़ा सिंपल सा रूल है, लोगों को दो, लोगों को रिस्पेक्ट दो, लोगों के लिए करो, आपको रिस्पेक्ट मिलेगी।
हम्म। ग्रेट।
जिस दिन आप ग्रीडी हो जाओगे, अपने लिए सोचोगे, वो रिस्पेक्ट मिलनी बंद हो जाएगी।
आपके माँ बाप ने आपको कई चीज़ें बताई हैं जो मैं आज रिपीट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आपको पता है कि क्या सही है क्या गलत है।
हम्म।
सो लाइफ में ना you choose the right way. एक मैं बात बोलता हूँ कि and always be kind to people. मतलब आज की डेट में जैसे दिल्ली में हम रहते हैं, इतने एग्रेशन है लोगों में, आप आप गाड़ी हल्की सी मतलब पास से निकाल दो, आप स्लो चला रहे हो, पीछे वाला तेज चला रहा है, वो आप पे चलाते हो जाएगा, तेज नहीं चला सकता, ऑन बजाता रहेगा, मतलब भरे पड़े हैं लोग।
हम्म। वो हॉर्न बजाता रहेगा। अच्छा, एक चीज़ और मैंने नहीं नोटिस किया है, ये तो आपने बहुत अच्छी बात कही है कि ठीक है आप रोड रेज हो जाए तो बंदा गुस्से में आपको देखेगा। यूएस वगैरह में किसी भी अलग कंट्री में हम किसी को देखते हैं तो we just smile, hello, good morning. अब आप दिल्ली में अगर ड्राइव कर रहे हो ना और किसी को आपने यूं देख लिया होगा, अरे नहीं भाई मैंने नमस्ते करने के लिए देखा है।
बट आपने जो भी किया ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
<laughs> हाँ।
तो होता क्या है कि अब मैं आपको ना गुस्से का एक बताता हूँ।
हम्म।
जब हम किसी पे गुस्सा करते हैं ना, तो हम भी वो भाव अपने अंदर लेकर आते हैं।
हम्म।
आपको गुस्सा करने पर कभी अच्छा नहीं लगेगा। मैं कई लोगों को देखता हूँ, जैसे मान लीजिए कोई रिक्शा पुलर है, रिक्शा चला रहा है और उसने कुछ गलत कर दिया तो उसे चांटा मारने लग जाएंगे।
हम्म।
मैंने कई बार देखा है, हमारे यहाँ तो दिल्ली में होता रहता है, आम है, आम है बहुत।
हम्म, हम्म, हाँ, होता है, बहुत जनरली दिखता है।
बट मैं कहता हूँ क्या उस इंसान को चांटा मारने के बाद अच्छा लगा? नहीं लगा ना। आप, आपको सोचते अच्छा नहीं लग रहा, तो मारने का तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगा।
बिल्कुल ठीक बात है।
कहने का मतलब क्या है कि आप अगर सामने वाले के प्रति नेगेटिव है ना, तो पहले वो नेगेटिविटी आप अपने अंदर लेकर आ रहे हो, आप समझ रहे हो, तो आप ही नेगेटिव हो गए।
हम्म।
आपको ये भी चलो एक स्टेप है कि आपको ना बहुत अपना ना एक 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 सर्कल है जो इनविजिबल है, बट आपको ना नेगेटिविटी से दूर रहना है। सबसे पहले negativity news, news channels will always show you negativity, क्योंकि पॉजिटिविटी कोई देखना नहीं चाहता।
जी।
कोई बोले कितना अच्छा आज सनसेट हो रहा है यहाँ पर, देखिए गोवा के बीच में, कभी <laughs> बम कहाँ फटा है, मिसाइल कहाँ गिरी है,
हाँ, कोई देखना नहीं चाहता। दिखाओ गड़ बम कहाँ फटा है, धमाका कहाँ हुआ है, ये सुन के लोगों को मजा आता है।
मतलब उसमें ना, तो उसमें क्या होता है, लोग, लोग ना नेगेटिव, आप, आप मैं बताता हूँ नेगेटिविटी लोग रिलेट करेंगे।
सीमा हैदर का क्या हो रहा है। <laughs> हाँ।
आप कभी कभी देखेंगे ना, आप सीधा सीधा जा रहे होंगे और एकदम से ट्रैफिक स्लो हो जाएगा और भीड़ लग जाएगी।
हम्म।
तो हो क्या रहा होता है, भीड़ कुछ नहीं होती, गाड़ियां स्लो हो जाती हैं क्योंकि किसी का एक्सीडेंट हुआ और लोग देख रहे होते हैं क्या हुआ, तो कोई हेल्प नहीं कर रहा, कोई हेल्प नहीं।
हाँ, देख रहे हैं, सब देख रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं।
आप कहो या तो हेल्प करने के लिए रुक रहे हो, बड़ी अच्छी बात है आप हेल्प करने के लिए रुक रहे हो, कोई हेल्प नहीं कर रहा, बस देख रहा है, अपने काम से काम रखो। किसी की लड़ाई हो रही है, रुक के देखेंगे। तो नेगेटिविटी क्या होता है, हमारा जो माइंड है ना, वो नेगेटिविटी पे रुक जाता है और अल्टीमेटली क्या है ना, आपने टाइम वेस्ट कर दिया।
हम्म।
तो आपके ब्रेन से खेला जाएगा, आपको नेगेटिव चीजों से दूर रहना है। देखो बुरा मत मानना, हो सकता है आपके घर में लोग नेगेटिव हो।
कई बार होता है, बहुत सारी फैमिली में काफी लोग होते हैं नेगेटिव।
ने, नेगेटिव का मतलब क्या है कि आप जो बोल रहे हैं उसमें वो बात काट रहे हैं, आपको समझ नहीं रहे, और अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो आगे बढ़ने की जगह और प्रोत्साहन की जगह आपकी टांग खींचने के लिए लोग ज़्यादा रेडी हैं।
हम्म। हम्म।
सो We can talk endless about this, but मैंने आपको जो लास्ट स्टेप दिया था वो था आपकी मॉरल वैल्यूज, आपके संस्कार जो आपको माँ बाप ने सिखाया है। आपके दोस्त आपको गलत राह पे लेके जाएंगे, आपके आसपास के लोग, आपके रिलेटिव भी गलत गाइड कर सकते हैं। सिर्फ आपके माँ बाप हैं इस दुनिया में जो आपका भला चाहते हैं।
बिल्कुल।
आप हमारी भी मत सुनो, बट अपने माँ बाप की जो मोरल वैल्यूज है ना, मोरल वैल्यूज जो दिए हैं, जो संस्कार दिए हैं, उन्हें मत भूलना।
माँ बाप की ज़रूर सुनो, उनको ज़रूर सुनो।
राहुल द्रविड़ ने उन्हें सेलेक्ट किया for IPL. If you help enough people to get what they want, you will get what you want.
Yes. बात है
आप सोचो न्यूज चैनल दिखा रहे हैं दुनिया का अंत हो जाएगा, आज होने ही वाला है, इतने बजे होने वाला है।
हाँ। हम्म।
एंड यार व्हाट वाज दैट? उन्होंने बोला कि बेटा मैं चाहता हूँ तेरे पास नौकर चाकर हो, गाड़ी हो, गाड़ी के ऊपर लाल बत्ती हो।
प्लीज प्लीज। हाँ।
तो अब जो जोश मैंने बोल दिया, पापा मैंने कभी फरारी पे लाल बत्ती नहीं देखी।
<laughs>